नमस्कार, आप देख रहे हैं The Kantap, मैं हूं प्रफुल्ल। कुछ दिन से Uttarpardesh की खबरें सुर्खियों में है और सुर्खियों में क्यों है? क्योंकि Uttarpardesh में हमारे प्रधान सेवक के द्वारा सौगात दिए जा रहे हैं, सौगात दिए जा रहे हैं, यहाँ वहां का विकास हो रहा है, ये आप समझिएगा। क्योंकि Uttarpardesh में विधानसभा चुनाव होना है और चुनाव से पहले अगर किसी राज्य में चुनाव हो तो वहां पे विकास बेधड़ल्ले से किया जाता है, विकास की बोरी खोल दी जाती है, लगातार एक के बाद एक के बाद एक एक कार्यों का उद्घाटन किया जाता है। यही कार्य Uttarpardesh में भी हो, हो रहा है। Uttarpardesh के पश्चिमी UP में यानी जेवर airport सौगात में दिया गया और सौगात में हमारे प्रधान सेवक आज दे रहे हैं, उसका उद्घाटन कर रहे हैं। इससे पहले उन्होंने कुशीनगर में भी एक airport का उद्घाटन किया, यमुना एक्सप्रेसवे का उद्घाटन किया, डैम का उद्घाटन किया गया वहां के मुख्यमंत्री yogi आदित्यनाथ के द्वारा। यानी चुनाव जैसे जैसे करीब आ रहा है वैसे वैसे Uttarpardesh का विकास हो रहा है। चुनाव से पहले विकास होना स्वाभाविक है क्योंकि सत्ता में बने रहने के लिए। खैर, आज भी एक न्यूज चैनल का हेडलाइन था कि Uttarpardesh को मिला एक और बड़ा सौगात और प्रधान सेवक आज करेंगे उसका उद्घाटन। इस पे कुछ लोगों ने ट्विटर पे अपनी प्रतिक्रिया दी। दर्शित सोनकर है, वो लिखते हैं कि सौगात तो तानाशाह देते हैं जनता को, लोकशाही में तो राजा जनता द्वारा बनाया जाता है और जनता की सेवा के लिए होता है। यानी सही बात है कि राजशाही में सौगात दिया जाता है, लोकतंत्र में नहीं, जनतंत्र में नहीं। आप सौगात नहीं दे रहे हैं, बल्कि आपका कर्तव्य है उस राज्य का विकास करना, आपका कर्तव्य है जनता के हित के लिए कार्य करना, आपका कर्तव्य है जनता के हितों के लिए नीति बनाना, आपका कर्तव्य है उस राज्य की, उस राज्य का विकास हो, उसके लिए आप कोई कार्य प्रणाली बनाएं। लेकिन आप सौगात में हर चीजें देते हैं, ये शायद शोभनीय नहीं है, क्योंकि सौगात में राजाओं द्वारा तोहफा दिया जाता है। आप भीख नहीं दे रहे बल्कि आप संवैधानिक अधिकारों का पूर्ति कर रहे हैं। आप खानापूर्ति भी नहीं कर रहे हैं, बल्कि Uttarpardesh का यह अधिकार है कि उसका विकास हो, Uttarpardesh की जनता का यह अधिकार है कि उसका सर्वांगीण विकास हो, Uttarpardesh की जनता का यह भी अधिकार है कि आप उनको उनके अधिकारों से वंचित नहीं रखेंगे। इसलिए Uttarpardesh को सौगात नहीं मिल रहा है। खैर, Uttarpardesh में चुनाव है तो ये सब होना स्वाभाविक है। अभी तक Uttarpardesh को क्या-क्या मिला है चुनाव से पहले, यानी साढ़े चार साल पीछे जो आपने इतिहास देखा होगा, जो आपने विकास देखा होगा, जो आपने Uttarpardesh में बदलते हुए तस्वीरें देखा होगा या वहां पे विकास होते हुए देखा होगा, वो आप खुद जानते हैं। कमेंट करके हमें भी बताइएगा कि आपने साढ़े चार सालों में Uttarpardesh में क्या देखा है। लेकिन साढ़े चार साल हो चुके हैं और साढ़े चार साल होने के बाद बेधड़ल्ले से Uttarpardesh का विकास हो रहा है। उस चुनाव से पहले Uttarpardesh को कौन-कौन सी चीजें, कौन-कौन से सौगात मिले हैं, उस पर थोड़ा सा आपका ध्यान लाना चाहूंगा। Uttarpardesh में यानी चुनाव से पहले 75 विकास परियोजनाओं का शिलान्यास और लोकार्पण किया। पीएम ने 5 अक्टूबर को लखनऊ में 4737 करोड़ की लागत से यानी 75 विकास परियोजनाओं का शिलान्यास और लोकार्पण किया है। 9 मेडिकल कॉलेज का उद्घाटन किया गया। 25 अक्टूबर को सिद्धार्थनगर और वाराणसी में पीएम modi ने UP के 9 जिलों में मेडिकल कॉलेज की सौगात दी। सौगात पीएम ने अपने संबोधन में कहा कि पूर्वांचल की ये धरती देश को डॉक्टर देने वाली है। उन्होंने कहा कि इन मेडिकल कॉलेजों में यानी वर्तमान में जो बेसिक सुविधाएं हैं वो सब मुहैया कराई जाएगी। उसके बाद पूर्वांचल एक्सप्रेसवे का भी उद्घाटन किया। 341 किलोमीटर लंबा पूर्वांचल एक्सप्रेसवे पूर्वी और पश्चिमी UP को जोड़ेगा। इसका भी उद्घाटन हमारे प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र modi जी ने किया। 9 जिलों को ये आपस में जोड़ेगी, यानी इसका काम शुरू हो चुका है। 9 जिलों को ये जोड़ते हुए पूर्वी और पश्चिमी दोनों Uttarpardesh को जोड़ने का कार्य करेगा। उसके बाद कुशीनगर airport का उन्होंने उद्घाटन किया। कुशीनगर airport का उद्घाटन उन्होंने 20 अक्टूबर 2021 को किया। उद्घाटन के दौरान उन्होंने कहा कि यह कुशीनगर अंतर्राष्ट्रीय सिर्फ हवाई अड्डा नहीं है, बल्कि यह व्यापार व्यवसाय का भी एक केंद्र है। लाखों करोड़ों लोगों को यहाँ पे रोजगार का अवसर मिल जाएगा। किसानों को, व्यापारियों को, मजदूरों को, सबको यहाँ पे काम का अवसर प्राप्त होगा। उसके बाद में रुद्राक्ष कन्वेंशन सेंटर का उद्घाटन किया गया। 15 जुलाई को पीएम वाराणसी में रुद्राक्ष केंद्र सहित 244 कुल परियोजनाओं का शिलान्यास और लोकार्पण किया था। यह Uttarpardesh में बेधड़ल्ले से विकास हो रहा है। उसके बाद राजा महेंद्र प्रताप सिंह राज्य यूनिवर्सिटी का उद्घाटन किया गया, शिलान्यास किया गया। 14 सितंबर को अलीगढ़ में राजा महेंद्र प्रताप सिंह राज्य यूनिवर्सिटी का शिलान्यास किया गया। इस यूनिवर्सिटी में प्रशासनिक भवन, शैक्षणिक भवन, लाइब्रेरी, कॉमन फैसिलिटीज सेंटर, पुरुष छात्रावास, महिला छात्रावास, वीसी लॉज, अधिकारियों के आवास, यानी तमाम तरह की सुविधाएं हैं। और इस तरीके से Uttarpardesh में विकास का कार्य किया जा रहा है। यानी Uttarpardesh में चुनाव है, चुनाव से पहले Uttarpardesh में विकास का बोरा खोल दिया गया है, बोरी खोल दिया गया है कि अब Uttarpardesh का विकास होगा।
हम भी यही उम्मीद करते हैं कि हर राज्यों में चुनाव हो, हर महीने चुनाव हो जाए, ताकि हर राज्यों का विकास होगा, गरीबों का भला होगा, लोगों को रोजगार मिल जाएगा, लोगों को विकास देखने का एक अवसर प्राप्त होगा। कुछ लोग विकास के लिए तरसते हैं, कुछ लोग विकास ही विकास में डूबे हुए हैं, जैसे Uttarpardesh है। जिन जिन राज्यों में चुनाव है उन राज्यों में विकास होना यह अभी स्वाभाविक है। हो सकता है साढ़े चार साल तक फिर आपको विकास देखने को ना मिले, आपको ढूंढना पड़ेगा लालटेन लेकर कि कहीं विकास दिख जाए, लेकिन अभी विकास दिख रहा है, उसको हजम कीजिए और उत्सव मनाइए। खैर, अगर अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए अगर यूट्यूब पे देख रहे हैं तो, और फेसबुक पे देख रहे हैं तो फॉलो जरूर कीजिएगा।